C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
कक्षा एक के छात्रों के लिए कार्यक्रम। दादाजी। दादाजी, इस कार्यक्रम में CHAJJA,ROSHANDAAN, KHIDKI और झरोखे के बारे में जानकारी देंगे। आलेख श्याम सिंह शशि का है, जिसे प्रस्तुत कर रहे हैं अजीत गुप्ता। दोस्तों, जय हिंद। हम्म तो भाई तुम सब इंतज़ार कर रहे हो दादाजी का। तो लो दोस्तों, बातचीत करो अपने दादाजी से।
दादाजी राम राम। आज क्या बात है, आप तो कुछ बोल ही नहीं रहे। अभी तक सो रहे हैं क्या?
राम राम बच्चों, राम राम। अरे भाई क्या करूँ, अब ज़्यादा नहीं चला जाता, थक जाता हूँ। अरे जब मैं तुम्हारी तरह बच्चा था तो दो दो सीढ़ियाँ एक साथ चढ़ जाता था। एक एक बार में बंदर की तरह उछलता और तीन तीन सीढ़ियाँ लांग जाता।
दादाजी बंदर, दादाजी बंदर।
हैं? क्या कहा क्या कहा?
कुछ नहीं दादाजी, ये सीढ़ियाँ क्या होती हैं?
बताता हूँ बताता हूँ। पहले सब बच्चे ये गाना तो सुनो। सीढ़ी सीढ़ी चढ़ते जाएँ, बच्चे गिनती गिनते जाएँ, छत पर चढ़कर शोर मचाएँ, नाचें गाएँ धूम मचाएँ। ओए होए, अरे भाई तुम चुपचाप क्यों बैठे हो? गाओ गाओ, मेरे साथ मिलकर बोलो। सीढ़ी सीढ़ी चढ़ते जाएँ,
सीढ़ी सीढ़ी चढ़ते जाएँ,
बच्चे गिनती गिनते जाएँ,
बच्चे गिनती गिनते जाएँ।
छत पर चढ़कर शोर मचाएँ।
छत पर चढ़कर शोर मचाएँ।
नाचें गाएँ धूम मचाएँ।
नाचे गाएँ धूम मचाएँ।
अरे भाई ऐसे नहीं, जरा झूम के गाओ। झूम कर कैसे गाते हैं जरा बताओ। हाँ, यूँ सिर हिला हिला कर मस्ती में गाओ। सीढ़ी सीढ़ी चढ़ते जाएँ।
सीढ़ी सीढ़ी चढ़ते जाएँ।
बच्चे गिनती गिनते जाएँ।
बच्चे गिनती गिनते जाएँ।
छत पर चढ़कर शोर मचाएँ।
छत पर चढ़कर शोर मचाएँ।
नाचें गाएँ धूम मचाएँ।
नाचे गाएँ धूम मचाएँ।
प्यारे बच्चों, ऐसी मस्ती में कभी छत की मुंडेर पर ना चढ़ जाना। पूछो क्यों?
क्यों?
ओए होए, तो इसमें पूछने की क्या बात है? अगर मुंडेर पर चढ़ गए तो नीचे गिर सकते हो धड़ाम से। हाँ। प्यारे बच्चों, वो मोटू मल है ना, पहली सीढ़ी पर चढ़ते ही धड़ाम से गिर गया था।
नहीं दादाजी, हम मुंडेर पर नहीं चढ़ेंगे।
ओए होए, अरे मुंडेर पर नहीं चढ़ोगे तो क्या छज्जे पर जाओगे?
दादाजी, ये छज्जा क्या होता है, बताइए ना।
अच्छा, तो तुम छज्जा भी नहीं जानते। लो मैं बताता हूँ। देखो, सब बच्चे पहले अपने अपने चेहरे पर हाथ फिराएँ। हाँ हाँ, अपने अपने चेहरे पर हाथ फिराओ। हाँ, अब बताओ तुम्हारे चेहरे पर बाहर निकली हुई और उठी हुई चीज़ क्या है? अरे भाई, नाक ही तो बाहर निकली हुई चीज़ है। ऐसे ही छज्जा भी मकान या कमरे के बाहर निकला हुआ ऊपर का हिस्सा होता है। क्या होता है? हाँ, बाहर निकला हुआ ऊपर का हिस्सा होता है। अच्छा, तो मेरे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, मेरे पीछे पीछे एक कविता बोलो।
ऐसे नहीं भाई, पहले अपनी अपनी नाक पकड़ो। पकड़ो पकड़ो। हाँ नाक पकड़ ली ना सबने। अब बोलो, छज्जा मेरी नाक, छज्जा मेरी नाक। ज़ोर से बोलो, छज्जा मेरी नाक, छज्जा मेरी नाक। अच्छा बच्चों, अब तो समझ गए ना? हाँ? नहीं समझे? प्यारे बच्चों, मैंने तुम्हारी नाक को छज्जा बना दिया। पूछो क्यों?
क्यों?
ओए होए, अरे तो इसमें पूछने की क्या बात है? छज्जा नाक की तरह बाहर निकला होता है। और प्यारे बच्चों, छज्जा कुछ चौड़ा होता है, जो छत के साथ बाहर निकला होता है। <laughs> और बच्चों, झरोखा किसे कहते हैं, है? नहीं जानते? अरे तुम्हारी गर्दन क्यों नहीं हिल रही? बोलो, झरोखा जानते हो? तुम भी भाई बस यूँ ही निकले। अरे झरोखा वो होता है जिसमें से हम झांकते हैं। क्या करते हैं? हाँ, जिसमें से हम झांकते हैं उसे झरोखा ही कहते हैं। ये छोटा भी होता है और बड़ा भी। महलों में बहुत से झरोखे बने होते हैं। अरे भाई, इन झरोखों को हवा आने के लिए बनाते हैं। किस लिए बनाते हैं? हाँ, इन झरोखों को हवा आने के लिए बनाते हैं। और प्यारे बच्चों, पता है तुम्हें रोशनदान कहाँ होता है? हैं? नहीं मालूम? चलो भाई, मैं ही बताता हूँ। ये छत के पास ऊपर की तरफ़ बना होता है। कहाँ बना होता है? बोलो बोलो। हाँ, छत के पास ऊपर की तरफ़ बना होता है। तो प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, इसी पर एक छोटी सी कविता सुनाता हूँ। सुनोगे ना सब? भाई ज़ोर से बोलो, जी हाँ।
शाबाश। तो सुनो, रोशनदान रोशनी देता, नहीं किसी से कुछ भी लेता। प्यारा प्यारा एक झरोखा, हवा दे रहा रहकर भूखा। भाई तुम भी बोलो ना ये कविता, पहले मैं बोलूँगा, फिर तुम सब बोलना, ठीक है? तो बोलो, रोशनदान रोशनी देता,
रोशनदान रोशनी देता,
नहीं किसी से कुछ भी लेता।
नहीं किसी से कुछ भी लेता।
प्यारा प्यारा एक झरोखा,
प्यारा प्यारा एक झरोखा,
हवा दे रहा रहकर भूखा।
हवा दे रहा रहकर भूखा।
अच्छा बच्चों, अब जरा मेरे पास आओ, यानी थोड़ा मेरी ओर खिसक आओ, और पास आओ, और खिसक आए ना सब लोग। अब ज़ोर से ताली बजाओ, और ज़ोर से। बस भाई बस। अब बच्चों, ये बताओ, तुम में से अटारी किस किसने देखी है? फिर सुन लो, अटारी तुम लोगों में से किस किसने देखी है? अरे, अटारी नहीं जानते? अरे भाई, अटारी तो छत के ऊपर बना छोटा कमरा होता है। बताओ, क्या कहते हैं उसे? हाँ, अटारी। अच्छा तो हम इतनी ऊँची अटारी पर कैसे जाएँगे? सीढ़ी सीढ़ी चढ़कर जाएँ, हम अटारी पर चढ़ जाएँ। अरे, तुम चुप क्यों हो? बोलते क्यों नहीं? बोलो भाई, मेरे साथ साथ बोलो। सीढ़ी सीढ़ी चढ़कर जाएँ,
सीढ़ी सीढ़ी चढ़कर जाएँ,
हम अटारी पर चढ़ जाएँ।
हम अटारी पर चढ़ जाएँ। दादाजी, अटारी पर चढ़कर हमें बड़ा मज़ा आएगा। हम छोटे छोटे बच्चे सबसे ऊँचे दिखेंगे।
अच्छा भाई, अब तो बहुत देर हो गई, कल फिर मिलेंगे। <laughs> अच्छा बच्चा, राम राम।
दादाजी राम राम।
है राम राम।
दादाजी राम राम।
है राम राम।
दादाजी कल फिर आना।
आज ज़रूर आऊँगा।
दादाजी राम राम।
राम राम।
भाई वाह दोस्तों, आज दादाजी ने तुम्हें बताया कि छज्जा क्या होता है, झरोखा क्या होता है, रोशनदान क्या होता है, खिड़की और अटारी के बारे में भी तो बताया। क्यों दोस्तों, ये सब चीज़ें तुम्हारे घर में हैं? <laughs> तुम एक काम करना, आज जब तुम अपने घर जाओ तो इन सब चीज़ों को देखना और कल गुरुजी को बताना कि ये सब चीज़ें तुम्हारे घर में हैं या नहीं। और अब दोस्तों, कार्यक्रम का समय तो समाप्त हो रहा है। आप कहो जय हिंद।
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.